सूर सूर तुलसी शशि डगन केशवदास, अब के कवि खद्योत सम जह तह करत प्रकाश। किसी समीक्षक ने सत्य ही लिखा कि तुलसीदास हिंदी साहित्य आकाश के चंद्रमा है। आज श्रावण शुक्ल सप्तमी गोस्वामी तुलसीदास जी की जयंती है। उनकी श्री राम पर परम भक्ति को नमन करते हुए मैं अदिति सचदेव उनकी जीवन गाथा प्रस्तुत कर रही हूँ। हिंदी साहित्य को भक्ति पथ और प्रेम पथ की ओर ले जाने वाले भक्त और संत कवियों में भक्त तुलसीदास का नाम अमर है। देश के नैराश्य काल में और हताश मन स्थिति में जिन्होंने भक्ति रस से निराश मानव मन को हरित किया, वे तुलसीदास हिंदी साहित्य आकाश के चंद्रमा हैं। अपने आराध्य श्री राम का लोक मंगलमय रूप दिखाकर तुलसीदास जी ने आशा और शक्ति का संचार कर प्रफुल्लता से आने वाले संकटों का सामना करना सिखाया। अविनाश राय कृत तुलसी प्रकाश में तुलसीदास जी का जन्म श्रावण शुक्ल सप्तमी शक संवत 1433 को निर्दिष्ट किया है। बांदा ज़िले के राजापुर ग्राम को ही गोस्वामी तुलसीदास का जन्म स्थान माना गया है। बाल्यकाल में तुलसी तथा राम बोला इन दो नामों का संकेत मिलता है और विनय पत्रिका में भी राम बोला नाम का विवरण मिलता है। गोस्वामी तुलसीदास की माता का नाम हुलसी और पिता का नाम आत्माराम दुबे था। इनके गुरु नरहरि दास थे और परंपरा से इनका ही नाम आता है। गोस्वामी तुलसीदास का बाल्यकाल संकटग्रस्त रहा है। जन्म के शीघ्र पश्चात माता का देहांत, अभुक्त मूल में जन्म के कारण पहले पिता द्वारा त्याग तथा उसके पश्चात पिता का भी शीघ्र ही परलोक गमन इनकी यातनाओं, कष्टों को स्पष्ट करता है। बचपन में द्वार द्वार पर जाकर भिक्षा मांगकर उदर पूर्ति करने के उदाहरण विनय पत्रिका कवितावली में मिलते हैं। श्रुति परंपरा के आधार पर यह प्रतीत होता है कि विद्या अर्जन के पश्चात जब तुलसीदास घर आए तो उनका विवाह रत्नावली नामक नारी से हुआ था।
के प्रेम में आसक्त कवि कुछ समय तक लोकाभिमुख बने रहे और बाद में पत्नी की फटकार से उनके रामाभिमुख होने का वर्णन मिलता है। रत्नावली की फटकार, अस्थि चर्ममय देह मम, तामे जैसी प्रीति, तैसी जो श्री राम महू, होती न तो भव भीति। सुनकर तुलसीदास जी के ज्ञान चक्षु खुल गए। विरक्तावस्था में आकर गोस्वामी जी के हृदय में दबी हुई श्री राम भक्ति की धारा का पुनः उद्रेक हुआ और उसके प्रवाह के साथ ही साथ तुलसीदास जी भारत के अनेक कोनों में भ्रमण करने लगे। वृद्धावस्था में तुलसीदास जी को अनेक प्रकार की पीड़ाओं ने आक्रांत कर लिया था, जिनका मूल बाहु पीड़ा से हुआ था। हनुमान बाहुक की रचना ही कवि ने बाहु पीड़ा की निवृत्ति के लिए श्री हनुमान जी से प्रार्थना करते हुए की थी। इसी बाहु पीड़ा ने अंत में तुलसीदास जी को इतना घेर लिया कि इसी से उनका श्रावण शुक्ल सप्तमी 1545 को महाप्रयाण हो गया था। तुलसीदास जी की बारह प्रामाणिक रचनाएँ मानी जाती हैं। उनमें से प्रमुख रचनाएँ रामचरितमानस, विनय पत्रिका, दोहावली, कवितावली और गीतावली हैं। तुलसीदास जी अमंगल के विरोधी और मंगल के समर्थक हैं। उनके जीवन का एकमात्र उद्देश्य ही भगवान श्री राम की भक्ति थी और उसी में वह हर समय लीन रहते थे। तुलसी संत प्रकृति के व्यक्ति थे। उनमें सरलता, कोमलता और विनम्रता की पूर्ण प्रतिष्ठा थी। उनकी वाणी में सृजनात्मक प्रतिभा थी। वे सदाचारी एवं मर्यादावादी थे। तुलसीदास जी के भक्ति पथ को अपनाकर हम भी अपना जीवन सफल कर सकते हैं। धन्यवाद।